सादर प्रणाम। आपके अपने चैनल Infonee corner में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन है। आज के वीडियो में हम जानेंगे वियना संधि के विषय में। हम जानेंगे चर्चा क्यों कर रहे हैं, यानी कि चर्चा में क्यों है। और जब वियना संधि के विषय में जानेंगे तो हम एक पृष्ठभूमि में जो 1814 में संधि हुई थी उसके विषय में भी बात करेंगे और आज के वीडियो में जानेंगे कुलभूषण से संबंधित मामले में भारत और पाकिस्तान किस किस तरीके से अपनी अपनी बात को रख रहे हैं। देखिए, वियना संधि जो है फिलहाल चर्चा में तो इसलिए है कि भारत ने ICJ में कुलभूषण जाधव का मामला जो उठा रखा है वो इसी संधि के तहत उठाया है। भारत ने वर्तमान में जो अभी 18 से 21 फरवरी तक एक सार्वजनिक सुनवाई हुई जिसमें भारत और पाकिस्तान ने अपना अपना पक्ष रखा और आशा ये की जा रही है कि इसी साल ICJ का जो फैसला है इससे कुलभूषण जाधव से संबंधित वो इसी वर्ष आ जाएगा। भारत ने ICJ में जब अपनी बात रखी तो ये कहा कि पुलवामा हमले का भी साथ साथ भारत ने जिक्र किया और ये कहा कि पाकिस्तान जाधव को एक मोहरे की तरह इस्तेमाल कर रहा है। तो वर्तमान में कुलभूषण जाधव से संबंधित जो मामला है चर्चा में है, इसलिए वियना संधि को जान लेना यानी कि मामले से संबंधित बारीकियों को जान लेना जरूरी है। देखिए, इससे पहले जब हम वियना संधि को जानें उससे पहले हम बात करेंगे वियना कांग्रेस की, क्योंकि जो ये संधि हुई थी उससे पहले यानी कि 1814 में यूरोपीय देशों के जो राजदूत हैं उनका एक सम्मेलन हुआ था और ये सम्मेलन हुआ था सितंबर 1814 से जून 1815 तक। सम्मेलन का आयोजन किया गया था वियना में। वियना जो कांग्रेस है इसे संधि ना कह के इसे कांग्रेस नाम दिया गया था। तो वियना कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य ये था कि जो फ्रांसीसी क्रांतिकारी युद्ध है, नेपोलियन युद्ध है और पवित्र रोमन साम्राज्य का जो विघटन है, इससे बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हो गई थी और बहुत सारे मुद्दे एकत्रित हो गए थे, तो जिनका हल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इस उद्देश्य से यहाँ पर एक सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अब नेपोलियन को सेंट हेलेना द्वीप में निर्वासित कर दिया गया। उसके बाद ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 1815 में यूरोप की जो विजयी शक्तियां थी वो इकट्ठी होती हैं और एक सम्मेलन का आयोजन करती हैं। उद्देश्य ये था कि यूरोप के मानचित्र को व्यवस्थित करना, जिसे नेपोलियन ने अपनी विजय से उथल-पुथल कर दिया था, तो इस उद्देश्य से एक सम्मेलन रखा जाता है कि यूरोप का जो मानचित्र है उसे दोबारा से व्यवस्थित किया जाए।
अब इस सम्मेलन में नीति निर्माण के संबंध में ऑस्ट्रिया का चांसलर मेटरनिक, रूस का जार अलेक्जेंडर और इंग्लैंड का विदेश मंत्री लॉर्ड कैसलरे, साथ ही फ्रांसीसी विदेश मंत्री तेलरा ने मुख्य भूमिका निभाई थी और जो 1815 में ये संधि हुई थी, इसके उद्देश्य थे कि उत्तर में नीदरलैंड साम्राज्य की स्थापना, दक्षिण में जेनेवा को पिटमांड के साथ मिलाना, प्रशा को पश्चिम में नए क्षेत्र प्रदान करना और पूर्व में रूस को पोलैंड का एक हिस्सा देना। साथ ही साथ फ्रांस में पुनः राजतंत्र की स्थापना करना। अब जान लेते हैं जो वर्तमान में चर्चा में है वियना संधि। ये संधि हुई थी 1961 में। इस संधि के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय संधि प्रावधान किए गए हैं। इस संधि के अंतर्गत जो राजनयिक हैं उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है और ना ही उन्हें हिरासत में रखा जा सकता है। संधि में कुल 54 अनुच्छेद हैं और 191 देशों ने इस संधि के पालन पर सहमति जता दी है और इस संधि के तहत राजनयिकों को विशेष अधिकार प्राप्त हैं और उनकी सुरक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का भी प्रावधान है। अब जब ये संधि हुई थी, इस संधि के दो वर्ष बाद यानी कि 1963 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने Vienna convention on consular relations के नाम से नई संधि के प्रावधान किए। जो ये प्रावधान थे वो 1964 में लागू हुए और संधि का ड्राफ्ट तैयार किया था इंटरनेशनल लॉ कमीशन ने। कुल इसमें 79 अनुच्छेद हैं और अभी तक 179 देशों की इस पर सहमति बन चुकी है। इसी संधि के आधार पर भारत ने कुलभूषण जाधव का मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि आईसीजे में उठाया है। संधि के हालाँकि बहुत सारे अनुच्छेद हैं, लेकिन हम यहाँ मुख्य दो अनुच्छेदों की ही बात करेंगे। तो अनुच्छेद 31 के अनुसार है कि मेजबान देश दूतावास में नहीं घुस सकता है और लेकिन उसे दूतावास की सुरक्षा की जिम्मेदारी उठानी होगी। अनुच्छेद 36 के अनुसार है कि यदि कोई देश किसी विदेशी नागरिक को गिरफ्तार कर लेता है तो संबंधित देश के दूतावास को तुरंत सूचना देनी होगी। गिरफ्तार विदेश नागरिक को राजनयिक पहुँच देनी होगी। अगर विदेश, जो विदेशी नागरिक गिरफ्तार किया गया है, यदि वो चाहता है कि फैक्स के माध्यम से यहाँ पर राजनयिक जो राजनयिक हैं उन्हें सूचना दी जाए तो ऐसा करना होगा, यानी कि राजनयिक पहुँच देना जरूरी होगा। इंटरनेशनल कोर्ट में इटली के नौसेना के अफसरों को भारत के द्वारा गिरफ्तार किया जाने का जो मामला था इसी संधि के तहत चला था, यानी कि बैकग्राउंड में इस संधि के तहत पहले भी आ, मामला जा चुका है। अब जान लें, ये तो था संधि के अंतर्गत क्या-क्या प्रावधान है। अब जान लेते हैं कि जो कुलभूषण जाधव है उसका मामला क्या है।
देखिए, Jadhav को पाकिस्तान की सैनिक अदालत ने जासूसी के आरोप में गिरफ्तार किया था और उसे फांसी, इसी जासूसी के आरोप में फांसी की सजा भी सुनाई है। हालाँकि जो भारत ने ये मामला उठाया है वो अनुच्छेद 36 के प्रावधानों का हवाला देते हुए उठाया है, जिसमें ये कहा गया है कि जो यदि विदेशी नागरिक गिरफ्तार होता है तो संबंधित दूतावास को इसकी सूचना देनी होगी। अब जो कुलभूषण जाधव हैं वो नौसेना के पूर्व अधिकारी हैं और फिलहाल जेल में हैं। पाकिस्तान का यह आरोप है कि वो जासूस हैं, जबकि भारत का ये कहना है कि Jadhav को ईरान से अपहरण किया गया था। तो ये दोनों के तर्क अलग अलग हैं। इनका ये कहना है, जो भारत है उसका ये कहना है कि बॉर्डर से उसको अगवा किया गया था जो कुलभूषण जाधव हैं, लेकिन पाकिस्तान ये कहता है कि वो जासूसी कर रहे थे इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया। अब बात रखें इसकी तो मुकदमे में आईसीजे में भारत का पक्ष बहुत ज्यादा मजबूत है। अभी हाल ही में जैसे आ, कुछ जो निर्णय आए हैं उसमें पाकिस्तान ने जैसे उसके जो वकील हैं जो इस केस को देख रहे हैं उनको सुनवाई से पहले हार्ट अटैक आया था तो वहाँ पर एक बदलाव की उम्मीद की गई थी, लेकिन उस संदर्भ में आईसीजे ने पाकिस्तान को एक झटका दिया। पाकिस्तान राजनयिक पहुँच इसलिए नहीं दे रहा है क्योंकि संधि में एक प्रावधान ये भी है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों जैसे कि आतंकवाद है या जासूसी है, इन संदर्भों में यदि गिरफ्तार विदेशी नागरिक के कोई विदेशी नागरिक गिरफ्तार किया गया है तो उसे राजनयिक पहुँच नहीं भी दी जा सकती है, खासकर तब जब दो देशों ने इस मामले पर समझौता कर रखा हो। अब भारत और पाकिस्तान के बीच में इस संदर्भ में 2008 में समझौता हुआ था और पाकिस्तान बार-बार इसी समझौते का हवाला देते हुए Jadhav को राजनयिक पहुँच नहीं दे रहा है। तो इसी समझौते के बहाने से वो बार-बार अपना पक्ष रखता है और कहता है कि इसी ये समझौता हमारे बीच हुआ था और इसी के कारण यहाँ पर राजनयिक पहुँच नहीं दी जा रही है। फिलहाल आशा है कि इसी साल निर्णय आ जाएगा कुलभूषण जाधव से संबंधित जो भी मामला चल रहा है, भारत का पक्ष मजबूत है, शुभ समाचार मिलेगा इस संदर्भ में, ऐसी अपेक्षा ही रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, फिलहाल चर्चा में भी है, तो इससे संबंधित जो प्रावधान है, भारत अपना पक्ष किन आधारों पर आईसीजे में रख रहा है, तो इन बिंदुओं को ध्यान में रखकर वीडियो तैयार किया है। अपेक्षा है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करने के साथ साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और साथ लगातार बने रहिएगा। अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।